आज हम बनाने वाले हैं एक रात में sprout, वो भी बिना स्प्राउट मेकर के। घर में ही मैं बनाना आपको बताऊंगी sprout मेकर बहुत आसान तरीके से बिना खर्च के। तो प्लीज़ video को पूरा देखिए। एक रात में ही हम यहाँ पे दालों को अंकुरित करने वाले हैं, तो video को पूरा देखिए। मैंने दो वीडियो ऑलरेडी शेयर कर रखे हैं sproutmaker के ऊपर, तो प्लीज़ video पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आपको जिसके भी sprout बनाने हैं वो आपको ले लेना है। मैं यहाँ पे मूंग के sprout बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे मटकी भी ले सकते हो, चाहे तो आप यहाँ पे चने का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मूंग को अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है, उसे एक बाउल में यहाँ पे मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी। सबसे पहले आपको क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें छोटे-छोटे पत्थर भी होते हैं मूंग में, तो उसे ज़रूर आप क्लीन कर लीजिए। और इसे आपको अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है दो से तीन पानी के साथ, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा केमिकल आजकल यूज़ करते हैं फर्टिलाइज़र के तौर पर। तो देखिए अच्छी तरीके से वॉश करने के बाद मैं इसे अच्छी तरीके से भर के रख दूंगी रात भर के लिए, क्योंकि यहाँ पे भिगोना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दाल को। फिर आपको एक रात में ही कैसे इसे अंकुरित करना है वो भी मैं बताऊंगी। तो चलिए मिलते हैं सुबह। ऐसे ही आपको ढक के इसे रख देना है। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मॉर्निंग हो चुकी है, हमारी दाल भी अच्छी तरीके से भीग चुकी है। मैंने इसका पानी पूरा फेंक दिया है, देख सकते हो। पानी आपको फेंक के इसे अच्छी तरीके से आपको धो लेना है एक पानी से, क्योंकि जो रात भर का पानी होता है थोड़ा सा मटमेला हो जाता है, थोड़ा सा स्मेल आने लगता है, तो उसे आपको धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे दाल हमारी भीग चुकी है, तो चलिए आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऐसी वाली छन्नी ली है। अगर आपके पास कोई भी छन्नी हो, आटा छानने वाली या इसे बड़ी कोई भी छन्नी हो, तो उसका आप यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल भी आपको बाज़ार से महंगे वाले sproutmaker लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लेना ही है तो मैंने ऑलरेडी दो वीडियो शेयर कर रखे हैं मेरे चैनल पर, उसे भी आप देख सकते हो। तो देखिए ऐसी वाली छन्नी लेने से हमें sprout बनाना बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है और sprout हमारे बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो चलिए ये वाली छन्नी मैंने ले ली है। आपके पास कोई भी छन्नी हो तो वो आप ले सकते हो। मैंने ऑलरेडी दूसरा वीडियो भी बना रखा है विदाउट स्प्राउट मेकर के आप कैसे बना सकते हो। एक प्लेट मैंने नीचे रख दी है। जो हमने दाल भिगो के रखी थी उसे आपको ऐसे ही डाल देना है छन्नी के अंदर। तो देख सकते हो फ्रेंड, ऐसे ही आपको डाल देना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, ऐसे ही आपको दाल ऐड कर देना है छन्नी में।
तो यहाँ पे मैंने दाल को ऐड कर दिया है और तो यहाँ पे मैं थोड़े से पानी के छींटे लगा दूँगी ऊपर से। ये वाला प्रोसेस आपको दो से तीन बार करना है दोपहर को। दोपहर को दो बार आपको ऐसे ही पानी के छींटे लगाने हैं। तो देखिए इसे मैं ढक के रख दूँगी। आपको थोड़ा सा धीरे से ही रखना है, पूरा नहीं ढकना है यहाँ पर। देखिए ऐसे आपको एक प्लेट वगैरह रख देनी है। तो चलिए अभी हम मिलते हैं नाइट में। बीच में आपको दो बार पानी के छींटे भी लगाने हैं दोपहर को। देख सकते हो ये नाइट हमारी हो चुकी है और इतने ज़्यादा sprout हमारे निकल चुके हैं। तो शाम में मैं फिर से यहाँ पे थोड़े से पानी के छींटे लगा दूंगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने मॉर्निंग में रखा था, थोड़े से यहाँ पे sprout भी निकल आए छन्नी से। तो इसे आपको थोड़ा सा और पानी आपको छिड़कना है इसमें। तो देखिए ऐसे आपको पलट लेना है। ऐसे ही पलट के आपको थोड़ा सा पानी के छींटे इसमें लगा देना है। ऐसा करने से बहुत ज़्यादा अच्छे हमारी अंकुरित दाल होगी, बहुत अच्छे sprout हमारे निकलेंगे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी के छींटे में मार दूंगी। तो देख सकते हो फ्रेंड, ऐसे ही आपको करना है पूरा प्रोसेस। तो चलिए फ्रेंड इसे मैं ढक दूंगी। आपको इसे पूरा कवर नहीं करना है, थोड़ा सा इसे हवा लगते ही रहनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं मॉर्निंग में। देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे मॉर्निंग हो चुकी है और हमारे sprout भी यहाँ पे बन चुके हैं। सिर्फ एक रात में मैंने ये वाले sprout बनाए हैं। देख सकते हो आप नीचे भी कितने अच्छे sprout निकले हैं जाली के। तो इसे आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए बिना sproutmaker के। बहुत आसान तरीके से sprout बन जाते हैं। देख सकते हो अंकुरित दालें कितनी अच्छी हुई है बिना sproutmaker के। तो ये वाला वीडियो आप ज़रूर शेयर कीजिए आपकी फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। और देख सकते हो कितनी बड़ी-बड़ी अंकुरित हुई यहाँ पे मूंग की दाल और कितनी ज़्यादा sprout यहाँ पे निकली है। जिन्हें भी sprout बनाना नहीं आता तो ये वीडियो ज़रूर देखिए, वो फर्स्ट टाइम में ही sprout बनाना सीख जाएंगे। इसे आप फ्रीज़र में रख सकते हो। इसे कैसे खाना है अगर उसके ऊपर भी आपको चाहिए वीडियो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए। तो प्लीज़ ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में।